तो आज की इस Your Teacher क्लास में सभी बच्चों का स्वागत है और आज हम लोग English का लेसन 11 एक Kabaddi Match का English टू हिंदी मीनिंग जो है मैं पिछली वीडियो में पढ़ा चुकी थी और आज हम लोग इसका Question Answer करेंगे बच्चों, ठीक है। तो चलिए, जो पहला Question है यहाँ पर बच्चों, B point one point one think and tell, सोचो और बताओ। Answer the following questions orally, ठीक है। तो इन क्वेश्चंस को हमें बताना है ओरली, मौखिक रूप से। ओरली का अर्थ होता है बच्चों मौखिक रूप से, यानी बोलकर बताना है, लेकिन हम इसका Answer जो है लिखेंगे, ठीक है। पहला Question है बच्चों, who walked first into the Rampur territory. Territory का अर्थ होता है बच्चों क्षेत्र, ठीक है। तो रामपुर के जो पाले का क्षेत्र था, यानी रामपुर टीम का जो क्षेत्र था, उसमें who walked first, कौन सबसे पहले रामपुर के पाले में गया। तो इसका Answer क्या लिखेंगे बच्चों हम लोग, इसका Answer लिखेंगे Answer 1, Raghu walked first into the Rampur territory, या मतलब कि रामपुर के पाले में सबसे पहले रघु गया था, ठीक है। अब देखिए बच्चों यहाँ दूसरा Question है, who was Mangla, Mangla कौन था, ठीक है, मंगला कौन था। तो मंगला जो था बच्चों वह रामपुर टीम का एक खिलाड़ी था। तो हम Answer क्या लिखेंगे, Answer 2, Mangla was the player of Rampur team. Mangla जो था वह एक खिलाड़ी था रामपुर की टीम का, ठीक है। चलिए अब हम थर्ड Question क्या है बच्चों, who made Mangla out, Mangla को किसने आउट किया। तो इसका क्या Answer लिखेंगे बच्चों, अ, रघु मेड मंगला आउट। तो हमने स्टोरी पढ़ा था, मंगला को रघु ने आउट किया था। मंगला को किसने आउट किया था, रघु ने आउट किया था। तो Answer 3, Raghu made Mangla out, ठीक है। अब हमारा बच्चों चौथा Question है, what did Raghu say when he moved into the Rampur territory. मतलब रघु ने से मतलब कहा, व्हाट मतलब क्या, तो रघु ने क्या कहा, when, when का अर्थ जब, ही मूव्ड वह गया, ठीक है, इनटू द रामपुर टेरिटरी मतलब रामपुर के पाले में जब रघु गया तो उसने क्या कहा। तो क्या कहते हुए गया था बच्चों, हमने पढ़ा था story, Raghu said kabaddi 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 when he moved into the Rampur territory. तो इसका क्या Answer लिखेंगे बच्चों हम लोग, चौथा Answer, Raghu said kabaddi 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 when he moved into the Rampur territory, ठीक है। जब कबड्डी का मैच खेलते हैं और एक टीम का खिलाड़ी जब दूसरे टीम में, दूसरे पाले में जाता है तो कबड्डी कबड्डी बोलते हुए जाता है। तो ये हो गया बच्चों आपका चौथा Answer.
चलिए बच्चों, अब हमारा Question है B point two point one. Write T for true statement and F for false statement. Statement मतलब यहाँ पर जो कहा गया है, जो स्टेटमेंट दिया गया है, जिस वाक्य को बोला गया है, वो अगर सही है, ट्रू है तो टी लिखेंगे, और अगर फॉल्स गलत है तो हम एफ लिखेंगे। तो चलिए हम लोग पहला पढ़ते हैं। Raghu walked into Rampur territory saying बड़ी बड़ी बड़ी। ये आ, इसने बड़ी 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 नहीं बोला था, उसने कबड्डी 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 बोला था। तो यह जो स्टेटमेंट है, यह स्टेटमेंट क्या है बच्चों? फॉल्स है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे फॉल्स, ठीक है, क्योंकि उसने कबड्डी कबड्डी बोला था। दूसरा, Mangla could not hold Raghu. Mangla जो है वह रघु को होल्ड, मतलब होल्ड का अर्थ होता है पकड़ना, तो मंगला जो है वह रघु को पकड़ नहीं पाया, ठीक है, तो यह सही है। हाँ, मंगला जो है वह रघु को पकड़ नहीं पाया। Third question, Aslam was the player of the Rampur team. Aslam जो था वह रामपुर टीम का प्लेयर, खिलाड़ी था। तो हाँ, यह सही है, असलम जो है वह रामपुर टीम का खिलाड़ी था। चौथा, after an hour all the players of the Chainpur team were out except Raghu. After an hour मतलब एक घंटे के बाद all the players of Chainpur team, सारे, ऑल द प्लेयर्स, ऑल मतलब सारे, सारे खिलाड़ी of the Chainpur team, Chainpur team के वर आउट, आउट हो गए थे, एक्सेप्ट रघु। एक्सेप्ट मतलब सिर्फ छोड़कर, एक्सेप्ट मतलब सिर्फ छोड़कर। तो एक घंटे के बाद चैनपुर टीम के सारे खिलाड़ी आउट हो गए थे सिर्फ रघु को छोड़कर। क्या ये सही है? तो हाँ, ये सही है, सारे खिलाड़ी आउट हो गए थे, सिर्फ रघु बचा हुआ था। टू से हल्दी चूना is the sign of defeat. Defeat का अर्थ होता है बच्चों हार, ठीक है, और साइन का मतलब चिन्ह। तो कह रहा है यह टू से कहना, हल्दी चूना, हल्दी चूना कहना जो, वह क्या चिन्ह होता है डिफीट, हार का? तो हाँ, यह सही है, true. Raghu did not touch the dividing line of the territory. तो कह रहा है Raghu did not touch, touch mean छूना, डिवाइडिंग लाइन मतलब जिस, जो लाइन पाले की जो होती है वो लास्ट वाली जो डिवाइडिंग लाइन होती है जिसको छूना रहता है, तो यहाँ पे कह रहा है कि रघु जो है उस लाइन को जिसको छूकर हम हारते या जीतते हैं उस लाइन को वह छू नहीं पाया था। तो यह क्या होगा बच्चों? गलत, क्योंकि डिवाइडिंग लाइन जो था वह रघु छू लिया था। The Chainpur team won the match. Chainpur team जो है वह मैच जीत गया। चैनपुर टीम जो है वह मैच जीत गया था। तो क्या लिखेंगे बच्चों? हाँ, ट्रू, चैनपुर टीम जो है वह जीत गया था। ठीक है, तो ये हो गया आपका ट्रू और फॉल्स।
तो चलिए बच्चों, अब नेक्स्ट हमारा Question है B point two point two, answer the following questions in a phrase और सेंटेंस। ठीक है, इन अ फ्रेज और सेंटेंस मतलब कि, अ, जो फॉलोइंग, जो यहाँ पर निम्नलिखित प्रश्न दिए गए हैं उसको फ्रेज मतलब छोटे वर्ड में, एक या दो वर्ड में या वाक्य में लिखिए। तो, अ, बोलिए, तो पहला Question है बच्चों, what was Raghu being forced to से। कह रहा है यहाँ पे Question, रघु को, रघु पर बीइंग फोर्स, फोर्स मतलब दबाव बनाना, ठीक है, तो रघु पर टू से क्या कहने के लिए दबाव बनाया जा रहा था। ठीक है, रघु को क्या कहने के लिए दबाव बनाया जा रहा था। तो किसका Answer क्या होगा बच्चों, देखिए इसका Answer होगा यहाँ पर देखिए B point two point two answer one, जब Question मैंने अभी पढ़ा, Raghu was being forced to से हरदी चूना। ठीक है, यानी रघु पर दबाव बनाया जा रहा था ये कहने के लिए हरदी चूना। ठीक है, ये हो गया आपका पहला Question का Answer. चलिए अब बच्चों दूसरा Question पढ़ते हैं। देखिए, who took Raghu on their shoulders, किसने रघु को, शोल्डर्स मीन्स कंधा, किसने रघु को अपने कंधे पर बिठाया। ठीक है, रघु को अपने कंधे पर किसने बिठाया, तो किसने बिठाया था बच्चों, किसने बिठाया था, जो, अ, उनके टीम के जो समर्थक थे, जो सपोर्टर थे, उन्होंने बिठाया था। और रघु चैनपुर टीम का था, तो Answer क्या लिखेंगे, Answer two, the supporters of Chainpur team took Raghu on their shoulders. ठीक है, दो जो समर्थक थे चैनपुर टीम के, उन्होंने रघु को अपने कंधे पर बिठाया, ठीक है, या उठाया। ठीक है, अब है बच्चों Answer number, uh, question number three, what was the demand of the Rampur supporters. ठीक है, व्हाट वाज द डिमांड मतलब उनका डिमांड क्या था, रामपुर के जो समर्थक थे वो क्या कहना, क्या कह रहे थे, उनका डिमांड क्या था। ठीक है, ये हो गया Question. तो क्या डिमांड था बच्चों उनका, देखिए ये हो गया Answer, Answer three, Rampur supporters demanded to Aslam to touch at least two players of Chainpur team. तो जो रामपुर के सपोर्टर्स थे, जो समर्थक थे, उनका जो डिमांड था वह डिमांड क्या था, असलम, वो असलम से डिमांड किए थे, क्या किए थे, टू टच, कि वह छू कराएँ, एटलीस्ट, एटलीस्ट का अर्थ होता है कम से कम, एटलीस्ट का अर्थ क्या होता है बच्चों, कम से कम। तो रामपुर के जो समर्थक थे उनका यह डिमांड था कि असलम जो है वह छू कर आए एटलीस्ट कम से कम टू प्लेयर्स, दो खिलाड़ी चैनपुर टीम के। ठीक है, तो ये हो गया आपका Answer थर्ड। ठीक है, तो बी पॉइंट टू पॉइंट टू का पहला, दूसरा, तीसरे का ये Answer.
B point two point three का Question करते हैं बच्चों हम लोग। Answer each of the following question in not more than fifty words ठीक है? पहला है आ, मतलब यहाँ पे कह रहा है Answer उत्तर दीजिए each of the following statement प्रत्येक निम्नलिखित प्रश्नों के in not more than fifty words मतलब पचास शब्दों से ज्यादा आ, का Answer नहीं देना है। ठीक है पचास शब्द के अंदर होना चाहिए। पहला Question है there is no need of any sports item in kabaddi do you agree if yes explain मतलब नो नीड मतलब कोई जरूरत नहीं। तो इसका कहना है कि कबड्डी के जो मैच होता है उसमें किसी भी स्पोर्ट आइटम मतलब किसी भी खेल के सामान की जरूरत नहीं होती है। Do you agree agree means सहमत। क्या आप सहमत हैं? If yes explain अगर हाँ तो एक्सप्लेन समझाइए। ठीक है, पहला Question. तो इसका Answer क्या लिखेंगे बच्चों? देखिए हम लोग इसका Answer हम लोग लिखेंगे, ये देखिए इसका Answer यहाँ पर है। ठीक है, तो इसका Answer क्या लिखेंगे बच्चों? जैसे कि क्रिकेट के मैच में स्पोर्ट्स आइटम की जरूरत होती है, बैट, बॉल, विकेट, फुटबॉल में गेंद की जरूरत होती है। लेकिन कबड्डी के जो मैच होता है, जो हमारा जो कबड्डी का मैच होता है, उसमें भी, उसमें किसी भी आइटम की, स्पोर्ट्स आइटम की जरूरत नहीं होती है। ठीक है, तो इसका पहला का Answer हम क्या लिखेंगे? देखिए बी पॉइंट टू पॉइंट थ्री का, यस हाँ, I agree मैं सहमत हूं, that there is no need of any sports item in kabaddi, मतलब कबड्डी में किसी भी स्पोर्ट आइटम यानी खेल के सामान की जरूरत नहीं होती है। Because क्योंकि, ओनली, हम अब एक्सप्लेन करेंगे, only a small field is sufficient, सिर्फ एक छोटा सा मैदान is sufficient, मतलब सिर्फ एक छोटा सा मैदान जो है वह काफी होता है for game between two teams of players, मतलब दो टीम के बीच में, बिटवीन मतलब बीच, दो टीम के बीच के खिलाड़ियों के बीच, इन विच जिसमें वन पर्सन टेक टर्न्स, एक जो आदमी होता है या जो एक खिलाड़ी होता है वह टेक टर्न्स, वह उसकी बारी होती है, टर्न मतलब बारी, उसकी बारी होती है to and try to touch members of the opposing team without being captured by them, और वह कोशिश करता है दूसरे अपोजिंग टीम मतलब जो उसका दूसरा पाला होता है, उसके सामने वाला जो दूसरा पाला होता है उसके मेंबर्स को, उसके जो है खिलाड़ियों को छूना होता है without being captured by them, अपने आप को बचाते हुए, ठीक है, अपने आप को बचाते हुए, ताकि वह जो है हमें पकड़ ना सके। ठीक है, तो ये हो गया आपका एक्सप्लेनेशन।
तो चलिए बच्चों यहाँ पे दूसरा Question है, how did Raghu become the most important player of the Chainpur team? What did the supporters of the Chainpur team do after the match? तो इसका मीनिंग क्या हुआ? How means कैसे, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट मीन्स सबसे महत्वपूर्ण। तो रघु जो है वह सबसे महत्वपूर्ण प्लेयर खिलाड़ी चैनपुर टीम का हाउ कैसे बन गया। What did the supporters, supporters ने क्या किया चैनपुर टीम के आफ्टर द मैच? तो, अ, जो सपोर्टर्स थे, समर्थक थे चैनपुर टीम के, उन्होंने मैच के बाद क्या किया, ठीक है। तो इसका Answer क्या लिखेंगे बच्चों हम लोग, देखिए इसका Answer बच्चों हम लोग लिखेंगे यहाँ पर, देखिए Answer 2, Raghu became the most important player of the Chainpur team because he won the match for his team. ठीक है, तो यहाँ पर क्योंकि आ रहा है कि क्यों बन गया और कैसे बन गया का अर्थ लगभग एक ही होगा। ठीक है, तो रघु जो है सबसे महत्वपूर्ण खिलाड़ी जो है अपनी टीम का बन गया, क्यों? क्योंकि उसने मैच को जीत लिया था। The supporters of Chainpur team took Raghu on their shoulders. तो यहाँ थोड़ी गलती हो गई थी इसलिए मैंने व्हाइटनर लगा के फिर से लिखा है, मैं इसको पढ़ देती हूँ। The supporters, समर्थक जो थे, of Chainpur team, Chainpur team के, took Raghu on their shoulders, मतलब जो समर्थक थे चैनपुर टीम के उन्होंने रघु को अपने कंधों पर उठा लिया। ठीक है, ठीक है, चलिए अब है आगे का Question. Raghu was being forced, uh, forcing to say हरदी चूना वाई, मतलब रघु पर दबाव बनाया जा रहा था टू से ये कहने के लिए हरदी चूना, कि वह हरदी चूना बोले, वाई क्यों? तो इसका बोल रहा है कि उसे क्यों दबाव बनाया जा रहा था कि वह हरदी चूना बोले। तो बच्चों इसका Answer देखिए यहाँ पर क्या लिखेंगे हम लोग इसका Answer, ये देखिए, Raghu was being forced to say hardi chuna because in a kabaddi match when a player says hardi chuna it means he has accepted the defeat. तो इसका अर्थ क्या होगा कि रघु पर यह दबाव बनाया जा रहा था कहने के लिए हरदी चूना, because क्योंकि इन A Kabaddi Match, कबड्डी के खेल में, व्हेन अ प्लेयर जब कोई खिलाड़ी, जब एक खिलाड़ी, कोई नहीं सॉरी, जब एक खिलाड़ी सीज, जब कोई, जब एक खिलाड़ी यह कहता है हरदी चूना, it means इसका मतलब यह होता है he has accepted the defeat, कि उसने अपना हार स्वीकार कर लिया। एक्सेप्ट मतलब स्वीकार करना और डिफीट मतलब हार। तो हरदी चूना जब कहता है किसी Kabaddi Match में एक खिलाड़ी, तो इसका अर्थ होता है कि उसने मां अपनी हार मान ली है। ठीक है, चलिए अब बच्चों यहाँ पर एक Question है, which game do you like most, give reason. तो आपको कौन सा गे-, आ, खेल जो है सबसे ज्यादा पसंद है, गिव रीजन, उसका कारण बताइए। रीजन मतलब कारण, उसका कारण बताइए। तो ये Answer सबका अलग-अलग हो सकता है, किसी को फुटबॉल पसंद है, किसी को क्रिकेट पसंद है, किसी को कबड्डी पसंद है। तो जो भी आपको खेल पसंद हो आप उसका Answer यहाँ पर लिख सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर Answer क्या लिखा है, Answer number 4, I like the cricket game most. मैं, अ, मुझे जो है सबसे ज्यादा क्रिकेट का खेल पसंद है, बिकॉज क्योंकि I love to play this game, क्योंकि मुझे यह खेल खेलना बहुत अच्छा लगता है, मुझे बहुत प्यार है इस गेम से। I also like batting very much, मुझे बैटिंग करना बहुत पसंद है। And I am a good batsman, और मैं एक बहुत अच्छा बैट्समैन हूँ, मतलब मैं बहुत अच्छी बैटिंग करता हूँ। I also like to watch a cricket match on TV, मुझे, अ, क्रिकेट जो है टीवी पर भी देखना अच्छा लगता है। I like the cricket game because it is a very interesting game, और, अ, क्रिकेट का जो, अ, गेम है मुझे बहुत पसंद है क्योंकि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग गेम है। ठीक है, तो ये हो गया आपके फोर्थ Question का Answer. तो अब हमारा नेक्स्ट Question है C point one, correct the spelling of the following words. तो यहाँ पे जो वर्ड दिए गए हैं उनका, अ, जो है वर्ड्स जो है वो गलत है, इसे हमें सही करके लिखना है। तो चलिए इसको हम लोग लिखते हैं सी Question को। चलिए देखिए यहाँ पर मैंने Question लिखा है टी ए यू सी एच, ठीक है, ये गलत है, क्या होगा सही, touch, T O U C H. Territory लिखा है लेकिन यहाँ पर एक आर छूट गया है, तो टेरिटरी की स्पेलिंग क्या होगी, T E double R I T O R Y. Encircle में आई से शुरू नहीं होता, वह ई से शुरू होता है। Encircle, E N C I R C L E. Caught, caught में ओ नहीं होता है, ए होता है, C A U G H T. F O U R T Y, forty का सही स्पेलिंग क्या होगा, F O R T Y. Ninety, N I N T Y, लेकिन सही स्पेलिंग क्या होगी, N I N E T Y. Receive, R E C I V E, यहां पर सी के बाद ई छूट गया है, R E C I E V, receive. ये है सपोर्टर, यहां पर आर ओ के बाद नहीं है, तो सही स्पेलिंग क्या होगी, S U double P O R T E R, supporter. ठीक है, तो ये हो गया सी का Question आपका, सी पॉइंट वन।